इनको साइको एजुकेशन सेशंस बोलते हैं कि दिमागी बीमारी बीमारियों से रिलेटेड इंफॉर्मेशन देना, उनके बारे में समझाना, उनके लक्षण बताना, उनका ट्रीटमेंट बताना। और सबसे बड़ी बात, ये इकलौती बीमारी है दुनिया में जिसमें पेशेंट से पहले फैमिली सीखती है और फैमिली ठीक होती है। पहले फैमिली सीखती है, फिर पेशेंट ठीक होता है। ऐसा क्यों?
वो पता ही नहीं होता था।
हाँ, एक बात है कि फैमिली को पता नहीं होता इन बीमारियों का, फिर
पेशेंट को भी पता नहीं।
पेशेंट को नहीं, हम फैमिलीज को क्यों बोलते हैं कि हम सारा टाइम नीचे ऊपर सेशन में फैमिलीज को ही क्यों समझाते हैं? सर दो राउंड लेते हैं दिन के, आपने कभी देखा है कि कमरे में जाके वो पेशेंट को समझा रहे हो? ऐसा क्यों होता है? ऐसा क्यों होता है?
जो रूट कॉज है वो मेनली फैमिली से ही निकल के
वेल, हम उसमें ब्लेमिंग में नहीं जाएंगे, वेरी सिंपल, इसको साइंटिफिक रखेंगे कि अगर ये ऑर्थोपेडिक होता यहाँ पे, ऑर्थो डिपार्टमेंट होता और आपके पेशेंट की टांग वांग टूटा टूट जाती तो आप उसको जब प्लास्टर लगा होता तो आप उसको चलने को नहीं बोलते और ना हम बोलते, ठीक है। इसी तरह से अब दिमाग की ये समझ वाली जो हड्डी है ये काम नहीं कर रही, टूट गई। आप सोचो दिमाग टूट गया, समझ का हिस्सा टूट गया, ब्रेन is broken now, अब उसको समझ नहीं आ रही, तो हम उसको नहीं समझा सकते। हम परिवार को समझाएंगे कि क्यों आपका पेशेंट ऐसे कर रहा है, क्यों आपने घर में कुछ ऐसे लक्षण देखे जिसकी वजह से आप इसको यहाँ पर लेके आए हो, क्यों हमारा पेशेंट नुकसान होने के बावजूद नशे करी जा रहा है, क्यों वो ऐसी ऐसी बातें कर रहा है, क्यों उसके अंदर तेज़ी आई हुई है, क्यों उसके अंदर शक आया हुआ है, क्यों उसके अंदर इतनी बेचैनी है, क्यों वो हमसे कट चुका है, वो अपनी दुनिया में है, क्यों वो अजीब अजीब बातें कर रहा है। जाहिर है इसमें से ऐसे कुछ लक्षण हैं जिनकी वजह से आप हॉस्पिटल आए। तो हॉस्पिटल में आपको साइको एजुकेट किया जाता है कि ये दिमागी बीमारी है और यहाँ पे दिमाग का ट्रीटमेंट होगा, और क्योंकि आपके पेशेंट के दिमाग का वो हिस्सा जो फैसले करता है, जो डिसीजन मेकिंग है, जहाँ पर जो हमारी ज़िंदगी और शरीर का कमांडर है, वो बीमार हो गया है। अब आप अपने दिमाग से काम लीजिए, अब आप पेशेंट के हिसाब से नहीं चल सकते। जिसको बहुत फैमिलीज लेती हैं कि वो नहीं मानता, मतलब ये सुनने के बाद भी फैमिली कहती है कि पेशेंट नहीं मानता, पेशेंट नहीं मानेगा, पेशेंट गुस्सा कर रहा है, पेशेंट धमकी दे रहा है, हम पेशेंट से डर रहे हैं। तो इसका क्या मतलब है?
क्या मतलब है इसका? इसका मतलब हमने अभी तक, फैमिली ने अभी तक माना ही नहीं कि ये एक दिमागी बीमारी है। क्योंकि अगर फैमिली ये समझ सकती है कि टांग टूटने पर मेरा मरीज चल नहीं पाएगा, तो फैमिली ये क्यों नहीं समझ सकती कि समझ टूटने पर वो फैसला नहीं कर पाएगा। ये वाली चीज़ सुनने में आसान लगती है, मगर जब हम अपने पेशेंट के सामने होते हैं, जब हमें हमारा पेशेंट धमकी दे रहा होता है, जब हमारा पेशेंट ऐसी कोई हरकत कर रहा होता है, तो हम डर जाते हैं या हम डिनायल में चले जाते हैं। ठीक है? तो जब तक एक्सेप्टेंस नहीं आती, सबसे पहली चीज़ है मानो दिमागी बीमारी है, फुल स्टॉप। ये एक दिमागी बीमारी है, ना कुछ ऊपर ना कुछ नीचे। और अगर हम एक हॉस्पिटल में बैठे हैं, एक साइंटिफिक इंस्टीट्यूशन में बैठे हैं, तो वहाँ पे आप इलाज नहीं कर सकते, वहाँ पे डॉक्टर इलाज करता है, क्योंकि बीमारी का इलाज नहीं कर सकते। आप अपने पेशेंट को जानते हो, आप अपनी पेशेंट से प्यार करते हो, आप अपने पेशेंट से अटैच्ड हो, आप अपने पेशेंट से नाराज़ भी हो कि वो क्यों करी जा रहा है, मगर आप अपने रिश्ते को जानते हो, आप हमारे पेशेंट को नहीं जानते। उसके लक्षण को डॉक्टर पहचान सकता है। डॉक्टर को पता है कि कब दवाई देनी है, कब दवाई नहीं देनी। डॉक्टर को पता है कि अगर पेशेंट तीन दिन नहीं सो पा रहा है, उससे ज़्यादा अगर उसको डॉक्टर को दवाई नहीं देनी है सुलाने के लिए तो नहीं देनी है। अब प्रॉब्लम ये आती है कि हमारी बीमारी के साथ ना हर तरीके से दर्द जुड़ा हुआ है। हम घर में होते हैं तो दर्द में होते हैं, हम हॉस्पिटल आते हैं तो हमें ये दिमाग में एक्सपेक्टेशन होती है कि जल्दी से ना कुछ ऐसा डॉक्टर देगा इंजेक्शन और गोली, सब कुछ ठीक हो जाएगा। ऐसा नहीं है। डॉक्टर सिर्फ एक मात्रा में दवाई दे सकता है। तो हमारे को यहाँ पे पेन होता है, जो पेशेंट नशे वाले हैं उनको जब तोड़ बजती है, गुस्सा आता है, बेचैनी होती है, नींद नहीं आती, तो उनको देख के फैमिली भी घबरा जाती है, फैमिली भी दर्द में आ जाती है। मगर प्रोग्राम कहता है ये दर्द आपको बर्दाश्त करनी पड़ेगी। पेशेंट जब इस तरह से होता है, कई बार तोड़ फोड़ करता है, ऐसी ऐसी बातें करता है, तो वो बातें तो घर पे भी करता था। अब वो बातें करेगा क्योंकि वो अंदर से बीमार है, क्योंकि उसका दिमाग सही नहीं है। अगर हमारे पेशेंट का दिमाग सही होता तो वो ऐसी हरकतें नहीं करता।
तो जो डिटॉक्स के दौरान, विड्रॉल मैनेजमेंट के दौरान, जो डॉक्टर दवाइयाँ देके ये ब्रेन में जो केमिकल्स हैं इतने सारे, ठीक है, जो ये ख़राब हो चुके हैं, डॉक्टर दवाइयों से उनको बैलेंस में, संतुलन में करने की कोशिश कर रहा है। ये जो दिमाग में आपको दिख रहा है ना, ये जो बना हुआ अंदर, ये जोड़ है, एक सिनेप्टिक कनेक्शंस, कनेक्शंस हैं जोड़, एक तरह से इलेक्ट्रिक सर्किट दिमाग में चलता है। हमारे पेशेंट का इलेक्ट्रिक सर्किट टूट जाता है, ब्रेक हो जाता है। तो जितने आराम से हम मान लेते हैं ना कि पेट खराब है, बदहजमी हो गई है, ऐसा खाना नहीं खाना, उसी तरह से ये शरीर का ही हिस्सा है ना, ये भी तो बीमार हो सकता है। ये वाली चीज़ फैमिली को अपने दिमाग में इनग्रेन करनी पड़ेगी, बिठानी पड़ेगी कि ये ऐसा कर रहा है क्योंकि बीमार है, ये गाली दे रहा है ये बीमारी का लक्षण है, ये अब तोड़ फोड़ कर रहा है ये बीमारी का लक्षण है, ये शक कर रहा है ये बीमारी का लक्षण है, ये सारे बीमारी के लक्षण हैं। अब ये मानेंगे तो हम आगे चलेंगे ना। अगर हम इतनी मीटिंग सुनने के बाद, इतने सेशन के बाद भी बोलेंगे कि वो नहीं मानता, तो इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है हमने अभी भी नहीं माना, हम डिनायल में हैं। डिनायल भी इस बीमारी का सिम्टम है। डिनायल मतलब हम नहीं मानते, पेशेंट नहीं मानता क्योंकि वो बीमार है, क्योंकि उसकी समझ मनाने वाला हिस्सा काम नहीं कर रहा। हम क्यों नहीं मानते? क्योंकि हमने अभी तक माना ही नहीं है बीमारी है। तो बहुत देर तक हमारी ज़िंदगी की गाड़ी, इलाज की गाड़ी आगे ही नहीं बढ़ती। वैसे ही सर कहते हैं एवरेज दस साल हम लेट आते हैं अस्पताल। अस्पताल पहुंचने के बाद भी हम इसी चीज़ में झूलते रहते हैं, ये थोड़ा है, ये ज़्यादा करता है, ये इतना नहीं है, ये इतना नहीं है। जिस दिन हम पूरे दिल से मान लेंगे, ग्रेसफुली एक्सेप्ट कर लेंगे कि हमारा जो लव्ड वन है उसके दिमाग में खराबी है, इलाज होगा तो वो ठीक होगा, तब तक कुछ नहीं हो सकता। और देखिए सब कुछ साइंटिफिक है, यहाँ पे एक एक चीज़ जो लिखी हुई है ये इस बीमारी से जुड़ी हुई है। अगर दिमाग में केमिकल है और बढ़ गए हैं, जैसे जो बच्ची जब उठ के गई, जो अब अब उसके दिमाग में तेज़ी आई हुई है, वो नहीं बैठ पा रही है, उसको अभी टिका नहीं आ रहा है। जैसे ब्लड प्रेशर बढ़ने पे किसी का सर फट रहा है तो कह रहा है मेरा बीपी बढ़ा, सर फट रहा है, मैं यहाँ नहीं बैठ सकता। इसी तरह से वो भी ये कहने की कोशिश कर रही है कि मैं नहीं बैठ पा रही। क्यों? क्योंकि इसके पीछे भी साइंस है, उसका केमिकल बढ़ा हुआ है, उसके दिमाग में तेज़ी आई हुई है। तो जितना आप साइंटिफिकली समझेंगे, जितना आप साइंटिफिकली समझेंगे उतना आपकी ज़िंदगी और ट्रीटमेंट आसान हो जाएगा।